सात अक्टूबर 2023 को हमास के नेतृत्व में फिलिस्तीनी आतंकवादी समूहों ने गाजा पट्टी से इजरायल के खिलाफ बड़े पैमाने पर आक्रमण शुरू किया। हमास ने इसे ऑपरेशन अल अक्सा फ्लड नाम दिया है। इजरायल जवाबी कार्रवाई को इजरायल रक्षा बलों द्वारा ऑपरेशन आयरन सॉर्ड्स नाम दिया गया था, जिसमें हजारों लोग मारे जा रहे हैं। हमास की आतंकवादी रणनीति के माध्यम से इसराइली राज्य को नष्ट करने की वकालत करते हैं, जैसे कि इसराइल के आम नागरिकों और बच्चों को उड़ा देना। आपको ये जानकर आश्चर्य हो सकता है कि हमास शब्द का अर्थ बाइबल में बहुत पहले बता दिया गया था। याद रखना होगा कि बाइबल क्या कहती है इजरायल के लिए। उत्पत्ति सत्ताईस उनतीस में लिखा है, जो तुझे शाप दें सो आप ही श्रापित हों, और जो तुझे आशीर्वाद दें सो आशीष पाएं। सो जो इजरायल से लड़ाई करेगा उसका क्या हर्ष होगा। हम वापस अपने टॉपिक पर आते हैं, हमास और इजराइल की लड़ाई पर। हमास नाम हरकत अल मुकावामा अल इस्लामिया, जिसका हिंदी मीनिंग इस्लामिक प्रतिरोध आंदोलन के लिए एक अरबी शॉर्ट फॉर्म नाम है। ये संक्षिप्त रूप अपने आप में भी एक्सप्लेनेबल है। अरबी शब्द हमास को आमतौर पर युद्ध जैसी ताकत और बहादुरी के रूप में डिफाइन किया जाता है, फिर भी ये अर्थ बलपूर्वक या फोर्सफुली के जैसे पुराने मीनिंग से उत्पन्न होते हैं। इसमें कोई ताज्जुब नहीं होना चाहिए कि हमास भी एक हिब्रू शब्द है जो बाइबल में पाया जाता है। हिब्रू बाइबल में इसका मतलब होता है हिंसा। एक आतंकवादी संगठन के लिए इससे मुनासिब नाम और क्या हो सकता है। मज़ेदार बात यह है कि ये शब्द आज के इसराइल पैलेस्टाइन वॉर के लिए बाइबल में सटीक बैठता है, जैसा कि हम आगे देखेंगे। इजरायल और फिलिस्तीनियों के बीच संघर्ष के बारे में बाइबल में बहुत कुछ बताया गया है। इस प्राचीन खून के झगड़े है जिसकी जड़ों का पता लगाना और यह भी कि यह अंततः कैसे हल किया जाएगा जरूरी है। ये संघर्ष असल में अब्राहम के बेटों इश्माइल और इसहाक और इसहाक के बेटों एसाव और याकूब के बीच दो भाई भाई की प्रतिद्वंद्विता के बीच होता है। इश्माइल बहुत से अरबी जातियों का पिता था, जबकि इसहाक से याकूब और याकूब से इजरायली आए थे। एसाव के बारे में क्या? बाइबल में भी एसाव और उसकी औलाद का जिक्र किया गया है, अदोम के नाम से या कभी-कभी सेर पर्वत से, जो यहूदिया के दक्षिण पूर्व में है, जो अब सदर्न जॉर्डन का एरिया है। सदियों से अदोम के लोगों ने इसराइलियों के खिलाफ दुर्भावनापूर्ण व्यवहार किया, उन्हें मारा पीटा और उन पर अटैक किया और उनके इलाके पर अतिक्रमण किया। अदोम की भूमि असल में यहूदिया का दक्षिणी आधा हिस्सा है। समय के साथ कई अदोमी कनान से दूर चले गए और उनकी औलादें आज भी विभिन्न अरबी लोगों के बीच पाए जाते हैं, लेकिन कुछ वापस लौट आए, पर वो भी अरबी ही कहलाते हैं। ओबयाह की पुस्तक में एक भविष्यवाणी इंडिकेट करती है कि अदोमी अंत समय में इसराइल के मूल देश के अधिकांश हिस्से पर कब्जा कर लेंगे। ऐसा लगता है कि वे शायद आज के फिलिस्तीनी ही हैं। फिर भी ओबयाह की पुस्तक से पता चलता है कि इसराइलियों को उनकी जमीन वापस मिल जाएगी। ओबयाह आयत एक उन्नीस के संदर्भ से पता चलता है कि पवित्र भूमि में विशेष क्षेत्रों के नियंत्रण में एक ग्रुप अतिरिक्त एरिया प्राप्त करेंगे जब ईश्वर हस्तक्षेप करेगा, जहां कुछ इस प्रकार से लिखा है कि दक्षिण देश के लोग एसाव के पहाड़ के अधिकारी हो जाएंगे और नीचे के देश के लोग पलिश्तियों के अधिकारी होंगे। इस पद के अनुसार इजरायली अदोमियों द्वारा उनसे ली गई भूमि को दोबारा प्राप्त करेंगे।
कथित तौर पर जिन जमीनों को हासिल करने वाले इलाके के तौर पर दर्ज किया गया है उनमें आज यहूदियों की आबादी है जिसे आज हम इजराइल देश कहते हैं, जबकि जिन जमीनों को हासिल किया जाना है उनमें अब फलस्तीनियों की आबादी बड़े पैमाने पर रहती है। फिलिस्तीनियों को अदोमियों के तौर पर पहचान हुई है। ओबयाह आयत एक अठारह के अनुसार परमेश्वर अपने मूल देश इसराइल को लौटने के दौरान एसाव के घराने पराली के समान होंगे और एसाव के घराने में से कोई भी जीवित न रहेगा। पद दस के अनुसार यह अदोमियों पर उनके हिंसा या इजराइल के प्रति हमास के इतिहास के लिए ईश्वर का न्याय होगा। तेरे भाई याकूब के विरुद्ध उपद्रव करने के कारण तुझे लज्जित होना पड़ेगा और तू सदा के लिए नाश हो जाएगा। यहाँ पर हमास संगठन के लिए भविष्यवाणी की गई है। और यहेजकेल पैंतीस पाँच पंद्रह ईश्वर का कहना है कि इजरायल को मिटाने की कोशिश में अदोमी आखिरकार नाकाम हो जाएंगे, क्योंकि तुम में प्राचीन काल से बैर रहा है और तुमने इस्राएलियों का लोहू बहाया है। और आगे लिखा है, हे सेर पर्वत और सारे अदोम समेत तू उजाड़ हो जाएगा। हमास का आतंक फिर नहीं रहेगा। आज इजरायल ने कसम खा रखी है कि गजा पट्टी को वो दुनिया के नक्शे से ही खत्म कर देगा। जैसे कि मत्ती चौबीस पैंतीस में लिखा है, चाहे धरती और आकाश मिट जाएं किंतु मेरा वचन कभी नहीं मिटेगा। तो क्या ओबयाह की पुस्तक की भविष्यवाणी भी पूरी होने का समय आ गया है? प्लीज कमेंट बॉक्स में बताएं। और आखिर में वो पद जिससे ओबयाह की पुस्तक की भविष्यवाणी को बल मिलता है, आमोस एक छह से सात में कुछ ऐसा लिखा है, यहोवा ये कहता है, मैं निश्चय ही अज्जा के लोगों द्वारा किए गए अनेक पापों के लिए उन्हें दंड दूंगा। क्यों? क्योंकि उन्होंने लोगों के एक पूरे राष्ट्र को पकड़ा और दास के रूप में अदोम को भेजा था। इसलिए मैं अज्जा नगर की दीवार पर आग लगाऊंगा। यह आग अज्जा के महत्वपूर्ण किलों को नष्ट करेगी। सबको जय मसीह की।